नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका कुछ ऐसे अंक होते हैं जो आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्णो कर देता है अगर कोई बहुत जरूरी काम है आप चाहते हैं वो कारे पुरा हो जाए बहुत ही जैसे किसी कोड कचरी का तारीक है आपका कोई भी मसला है कोई जगड़े लड़ाई है बैपार का लेकर कोई है आप चाहते हैं कि वो हम साइन करें वो पूरा हो जाए नौकरी करते हैं किसी तरह कोई है काम या टेंडर भरा है वो निकलना है जब बहुत जरूरी काम हो तब एक चोटा सा प्रयोग कीजेगा कारे बनने की संभावना 99% बन जाती है यानि एक परसंट तो आपको भागे का साथ तो मिलना ही होगा लेकिन 99% जो है वो इस काम को करने के बाद वो आपका कारे पूरा होने लगता है वैसे तंतर सास में बहुत सारे प्रयोग बताये गये हैं और आज हम आपके साथ जो शुरित अपों आपको पता है कुछ घटनाईं जो हमें याद रहती हैं कुछ नहीं याद रहती लेकिन अंग को परिवर्टिक करके उनके योग से जो मूर 앞 प्राप्त करते हैं उन से बहुत सारी अग्यात 1 11 1 14 जिसको हम स्प्रीट्यूल नंबर कहते हैं बहुत जब मन की आप कोई भी मन में भी सोचते हैं और 11 11 नंबर को याद करते हैं अब मान लेते हैं जैसे कि 11 मेना होता है नुम्बर और 11 तारीक आ जाए उस दिन आप जो भी करेंगे जो दिल से करेंगे जो भी कारे में हाथ लगाएंगे वो कारे पूरा हो जाएगा यह करने का प्रयास करते हैं तो उसके पूरे होने के होने की संभावना बढ़ जाती है तो 11 11 हर कारी को पूरा करता है आप जो चाहिए वो कर सकते हैं लेकिन आज एक तांतरिक प्रयोग भी आपके साथ साझा करेंगे तो ऐसे में आज हम आपको एक छोटा सा प्रयों इतना ही बनना और मुझक प्रयोग आप बाश我ंगता है हम भी कई दूसरा आपके घर के असपास कहीं होगा अप देखकर पहले से रखिए घर के अधना करता है इसलिए आपके घर के असपास देखिए मदार का पीड़ा ज्यादा सुनसान जर्गह पर आप मच जाएगा ठी अब मदार के पौधे के पास अपनी पिंगर जिसको हम अनामी का उंगली कहते हैं उसमें से सुई को या पीन को चुहूई और उसमें से जो रख्त निकले उससे मदार के एक ही पत्ते पर लिखना है नाइन नौ गुना तीन गुना अब लिखने के बाद उसके नीचे अपना जैसे नाम भी नाम है अप महला है पूरुस और पांच लोंग चारु तरब से आपकुछी इसतरह से उसमें जुफो दे कि वह जो आपका आपने जो नाम लिखा है जो अंक लिखा है वह जैसे नहीं प्रते वह क्लियर रहे और चारो तरब अच्छे से साब्धानी से लाट फिर अपनी कामना कहें याद रखिए आपने जो रक्त निकाला है ना थोड़ा सा रक्त उसी से बस नियम करना है जरूरी नहीं आपको डार्क लिखना एक बर थोड़ा से चुपो कर निकालने और उसी से फटापट फटापट से लिख ले हलका भी लिखाया है तो भी हो गया आपने नियम कर लिया अब यह प्रियोग करने के बाद आपकी जो भी जो बहुत अर्जेंट काम है उसके बारे में वहां पर आप पौधे से बोल दीजिए कि मेरे को यह काम हम चाहते हैं वह पूरा हो जाए घर चले आए मस्त हो के सो जाईए अगले दिन जब आप उस कारे को पूर्ण करती है यह प्रियोग करके देखें जब बहुत आपसकता हो किसी भी तरह का आपसकता हो बहुत जरूरी जिसको कहते हैं कि अब यह जीवन मरन का प्रस्टन है नहीं वह तो बरबाद हो जाएंगे तो मंतर किती चीज़ें होती है ना तब यह प्रियोग लेते हैं जानकारी अच्छी लेगे तो